गोवा में वहां एक ज्यूरी के चेयरमैन ने बोला कि the Kashmir files एक प्रोपेगेंडा और वल्गर फिल्म है। मेरे लिए कोई नई बात नहीं है, क्योंकि इस तरह की बातें तो सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस, अर्बन नक्सल्स और भारत के टुकड़े टुकड़े करने वाले लोग हमेशा से बोलते ही आए हैं।
मैं फिल्म मेकिंग छोड़ दूंगा अगर कोई भी ये प्रूव कर पाए कि the Kashmir files में कोई भी किरदार या कोई भी डायलॉग गलत था। ये the Kashmir files के डायरेक्टर Vivek Agnihotri का कहना है। जिस तरह से International Film Festival of India में इसराइली फिल्म मेकर नाडाव Lapid ने ये कमेंट पास किया कि the Kashmir files एक वल्गर मूवी है, एक प्रोपोगंडा है। और उसके बाद the Kashmir files के डायरेक्टर Vivek Agnihotri ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक वीडियो शेयर किया, जिसमें उन्होंने ये कहा कि अगर कोई भी ये प्रूव कर पाए कि the Kashmir files में कोई भी किरदार, कोई भी डायलॉग या कोई भी ऐसा सीन गलत है तो मैं फिल्म मेकिंग ही छोड़ दूंगा। आपने देखा होगा जब Kashmir Files बनाई गई थी तो काफ़ी सारे लोग इसकी सपोर्ट भी कर रहे थे और काफ़ी सारे लोगों ने इसकी मुखालफत भी की। कुछ लोगों ने ये कहा कि ये एक प्रोपोगंडा है, ये बस यहाँ पर जो है वो तकसीम करने की बात की जा रही है, हिंदू मुस्लिम मुस्लिम को तकसीम करने की बात की जा रही है। और कुछ लोगों ने इसे काफ़ी सराहा कि ये कश्मीरियों कश्मीरी पंडितों के साथ 1990 में हुए जुल्म को इस फिल्म में बताया गया है। लेकिन अब ये फिल्म जो है the Kashmir files फिर से सुर्खियों में आ रही है, वो इसलिए कि जब International Film Festival of India हुआ, इसके चेयरपर्सन, इस जूरी के chairperson Israeli film maker Nadav Lapid ने ये कहा कि मैं हैरान हो गया कि इस तरह की फिल्म जो है वो कंपटीशन में कैसे आई, ये एक वल्गर मूवी है, ये एक प्रोपोगंडा है। और उसके बाद the Kashmir files के डायरेक्टर Vivek Agnihotri ने एक वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर शेयर किया, जिसमें उन्होंने कहा कि मेरे लिए ये कोई नई बात नहीं है, मेरे साथ इस तरह के कई मामलात पेश आ चुके हैं, मुझे लोग चुप नहीं करा सकते, जो जेनोसाइड को जो जेनोसाइड डिनायर्स हैं वो मुझे चुप नहीं करवा सकते, मैं हमेशा आवाज़ बुलंद करता रहूँगा, हमेशा लड़ता रहूँगा, क्योंकि जो the Kashmir files movie बनाई गई है इसमें कश्मीरी पंडितों का दर्द बताया गया है। पूरी वीडियो आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे कि Vivek Agnihotri the Kashmir files के डायरेक्टर ने इस ये कमेंट पास होने के बाद अपने ख्यालात का इजहार किस तरह से किया।
गोवा में वहां एक ज्यूरी के चेयरमैन ने बोला कि the Kashmir files एक प्रोपेगेंडा और वल्गर फिल्म है। मेरे लिए कोई नई बात नहीं है, क्योंकि इस तरह की बातें तो सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस, अर्बन नक्सल्स और भारत के टुकड़े टुकड़े करने वाले लोग हमेशा से बोलते ही आए हैं। लेकिन मेरे लिए जो एक बहुत ही आश्चर्यजनक बात वो है कि भारत सरकार द्वारा आयोजित भारत सरकार के मंच पे कश्मीर को भारत से अलग करने वाले टेररिस्ट लोगों के नैरेटिव को सपोर्ट किया गया।
और उस बात को लेके भारत में ही रहने वाले कई भारतीयों ने उसका इस्तेमाल किया भारत के अगेंस्ट। आखिर ये लोग कौन हैं? ये वही लोग हैं जो Kashmir Files के चार साल पहले जब मैंने रिसर्च चालू किया था, तब से इस फ़िल्म को प्रोपेगेंडा बोल रहे हैं। 700 लोगों के पर्सनल इंटरव्यूज़ के बाद ये फ़िल्म बनी है। क्या वो 700 लोगों जिनके मां बाप भाई बहनों को सरे आम काट दिया गया, गैंगरेप किया गया, दो टुकड़ों में बांट दिया गया, क्या वो सब लोग प्रोपेगेंडा और अश्लील बातें कर रहे थे? जो पूरी तरह से एक हिंदू लैंड हुआ करता था, आज वहाँ हिंदू नहीं रहते हैं। उस लैंड में आज भी आपकी आँखों के सामने चुन चुन के हिंदुओं को मारा जाता है। क्या यह प्रोपेगेंडा और अश्लील बात है? यासीन मलिक ने अपने टेरर के जुर्मों को कबूल करके आज वो आ, जेल में सड़ रहा है। क्या ये प्रोपेगेंडा और अश्लील बात है? दोस्तों, ये बार बार सवाल उठता है कि Kashmir Files जो है वो एक प्रोपेगेंडा फ़िल्म है, मतलब वहाँ कभी हिंदुओं का जेनोसाइड हुआ ही नहीं। तो आज मैं विश्व के सारे बुद्धिजीवियों को, इन अर्बन नक्सल्स को चैलेंज करता हूँ, इन महान फ़िल्म मेकर जो इजराइल से आए उनको भी चैलेंज करता हूँ कि Kashmir Files का एक शॉट, एक डायलॉग, इवेंट कोई अगर प्रूव कर दे कि ये पूरी तरह से सत्य नहीं है, तो मैं फ़िल्में बनाना छोड़ दूँगा। दोस्तों, ये लोग हैं कौन जो हमेशा भारत के अगेंस्ट खड़े होते हैं? ये वही लोगों ने जिन्होंने मोपला का सत्य किसी के सामने नहीं आने दिया, जिन्हें डायरेक्ट एक्शन डे जहाँ लाखों हिंदू मारे गए थे उनका सत्य सामने आने नहीं दिया, कश्मीर का सत्य सामने आने नहीं दिया। ये वही लोग हैं जो भारत में कोविड के वक्त जलती चिताओं को चंद डॉलरों में बेच रहे थे और आज जब मैंने वैक्सीन वॉर को अनाउंस किया है तो उसके अगेंस्ट खड़े हो गए। पर मैं डरने वालों में से नहीं हूँ। आपको जितने फतवे इशू करने हैं करिए, लेकिन मैं लड़ता रहूँगा। जय हिंद।